हेलो दोस्तों, आज की हमारी ये वीडियो होने वाली है लॉन्ग ड्राइव्स के ऊपर। जब आप लॉन्ग ड्राइव्स के लिए जाते हैं तो उससे पहले आपको गाड़ी में क्या-क्या चेक करना ज़रूरी होता है, क्योंकि अक्सर हमने नोट किया है कि लोग long drive पे निकलते हैं और गाड़ी ब्रेकडाउन होती है या रास्तों के बीच में किसी की गाड़ी ख़राब होती है या ऐसी कुछ प्रॉब्लम्स होने लगता है। तो इसके लिए हमें निकलने से पहले क्या-क्या चेक करना बहुत ज़रूरी होता है, किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, हम इस बारे में आज बात करेंगे। और अब मैं आपको दिखाऊंगा कि आपको कैसे चेक करना है वो चीज़, क्या-क्या है वो पॉइंट्स। उसमें आते हैं आपके हेडलाइट्स, हेडलाइट्स, टेल लाइट्स, ये सब चेक करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि रात में अक्सर क्या होता है कि मतलब गाड़ी हमारी एक तो गैरेज में बहुत दिनों से पड़ी होती है, या कभी चूहा वायर खा जाता है या कुछ, या तो हमारी गाड़ी हमेशा दिन में चलती है। तो जब अचानक से मतलब रात में निकलती है गाड़ी तो हमें इस बात का ध्यान नहीं होता है कि हमारी हमारी कोई हेडलाइट चल रही है अभी या नहीं। तो आपको गाड़ी के दोनों headlights plus rear tail lights, ये दोनों चेक करना बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा आपका ब्रेक लाइट चेक करना और आपके चारों इंडिकेटर्स। इंडिकेटर्स का क्या होता है, गड्ढों में जाने की वजह से कभी-कभी या कार्बन आने की वजह से बल्ब नहीं चलता है, तो मोस्टली ये प्रॉब्लम अकर होता है। खास करके ट्रैफिक में बहुत प्रॉब्लम होती है कि पीछे वाले या आगे वाले को पता नहीं चलता है कि हम किस साइड टर्न लेने वाले होते हैं जब इंडिकेटर ख़राब होता है। तो, तो इंडिकेटर्स का भी चेक करना बहुत ज़रूरी है। अब दोस्तों बात आती है कि आपको कंटिन्यूसली कितने किलोमीटर तक ड्राइव करना चाहिए गाड़ी से। देखिए दोस्तों, एवरी 200 किलोमीटर के बाद एक एटलीस्ट हाफ एन आवर का एक ब्रेक दीजिए गाड़ी को, क्योंकि क्या होता है उसके अंदर मूविंग पार्ट्स होते हैं, वो गर्म होकर एकदम घिसने लगते हैं, तो उनको भी एक थोड़ा रेस्ट चाहिए पड़ता है। तो एक 200 किलोमीटर्स के बाद एक रेस्ट देंगे तो गाड़ी के लिए बहुत अच्छी बात है, खास करके हमारी जो डीजल गाड़ियाँ होती है, टर्बोचार्ज गाड़ियाँ होती है उनके लिए, क्योंकि टर्बोचार्जर बहुत गर्म हो जाता है गाड़ी को कंटिन्यूसली ड्राइव करने की वजह से। वैसे आप 400 या 500 किलोमीटर भी कंटिन्यूसली चला सकते हो, वैसे कुछ प्रॉब्लम नहीं है, बट क्या होता है कि गाड़ी को रेस्ट देना बहुत ज़रूरी है क्योंकि गर्म होता है ना इंजन। और दोस्तों अगर हम डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो आपके गाड़ी में insurance, पोल्यूशन और RC बुक का होना बहुत ज़रूरी है। तो इसके अलावा अगर हम प्रैक्टिकल चीज़ों की बात करें तो अब मैं बताता हूँ इंजन ऑयल वगैरह कैसे चेक करना है। सबसे पहले आपको इस बोनेट को ओपन करना है कुछ इस तरह से। तो बोनेट को ओपन करने के बाद आता है हमारा ऑयल चेक। तो दोस्तों आपकी गाड़ी में कहीं पर भी डिपस्टिक हो सकती है। मेरी गाड़ी में ये देखो यहाँ पर है, आपको डिपस्टिक को बाहर निकालना है। बाहर निकाल के ये जो पुराना ऑयल है उसे कपड़े से अच्छी तरह से पोंछना है, वो क्लीन होना चाहिए और क्लीन क्लॉथ से आपको पोंछना है। तो आपको एक कपड़े से पोंछने के बाद अब हम इसे ऐसे देखिए, इतना क्लीन होना चाहिए, कोई पुराना ऑयल नहीं होना चाहिए, क्लीन रहना चाहिए वो। तो उसके बाद हमें इसे फिर से अंदर डालना है, पूरा कंप्लीट अंदर अंदर डालकर फिर हम इसे बाहर काढ़ेंगे। बाहर काट के अब हम उसका ऑयल लेवल चेक करेंगे। तो दोस्तों इतना फुल होना बहुत ज़रूरी है, फुल होना चाहिए वो हमेशा। अगर कम है तो आप टॉपअप कीजिए, अगर कम है तो चेक कीजिए कि ऑयल लीकेज वगैरह है तो क्या। अगर ऑयल लीकेज वगैरह नहीं है तो प्रॉब्लम नहीं है। देखो इतना फुल होना चाहिए, जितनी मार्किंग है उतनी तक ही होनी चाहिए, कम नहीं होनी चाहिए। एकदम कम रहेगा तो गैरेज में दिखा कर चेक कीजिए, अगर हाफ तक है तो प्रॉब्लम नहीं है, टॉपअप कर सकते हैं आप घर पर ही।
तो हमारा ऑयल चेकिंग हो गया। इसके बाद आता है हमारा रेडिएटर का कूलेंट चेक करना। तो कूलेंट चेक करने के लिए हमें जो ये कैप है, इस कैप को निकालना है। ध्यान दीजिए, जब गाड़ी गर्म होती है तब इस कैप को हाथ नहीं लगाना है। अगर आप निकालोगे इसे तो कूलेंट बहुत गर्म होता है, वो आपके फेस पर पूरा फ्लैश हो सकता है या हाथ पर गर्म पानी गिर सकता है। तो जब गाड़ी ठंडी होगी तभी आपको इसे ओपन करना है। तो ये मैंने ओपन किया, ये देखिए कूलेंट फुल है मेरी गाड़ी में। कूलेंट का कलर हमेशा ग्रीन होना चाहिए, येलो कलर, येलो इस कलर में नहीं होना चाहिए। येलो है मतलब आपको कूलेंट रिप्लेस करना है। और कैप को ठीक से लगाइएगा टाइट। अब आता है हमारा कूलेंट रिजर्वायर का। इसमें कूलेंट का होना बहुत ज़रूरी है। कुछ लोग क्या करते हैं, पानी डालते हैं इसमें। अगर पानी मतलब आपके पास कूलेंट नहीं है तो आप पानी डालकर काम चला सकते हो, ऐसे कुछ प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पर देखिए मेरा जो पाइप है ये अंदर है और ये ढक्कन ऊपर निकल गया है। ऐसे बहुत डेंजर है, वो पाइप को ठीक से लगा हुआ होना चाहिए उसके अंदर, क्योंकि रेडिएटर में से कूलेंट इसमें रिटर्न भी आता है और वापस रिटर्न रेडिएटर में जाता भी है। तो इस पाइप का लगा होना बहुत ज़रूरी है, ध्यान दीजिए इस बात का। इसके बाद आता है हमारा ब्रेक ऑयल चेक करना। यह है ब्रेक रिजर्वायर, इस कैप को आपको निकालना है। ये देखिए ब्रेक की ब्रेक ऑयल की क्वांटिटी फुल होनी चाहिए, हमेशा फुल मैक्स में होनी चाहिए, लो में नहीं होना चाहिए। अगर आपकी गाड़ी में क्वांटिटी लो है तो आप टॉपअप कीजिए, वरना गैरेज में जाकर चेक कीजिए कि कोई व्हील सिलेंडर वगैरह लीकेज नहीं है, तो क्योंकि ये लो नहीं होता है। उसके बाद आता है हमारा विंड स्क्रीन वॉशर। इसके बाद में इसमें पानी होना बहुत ज़रूरी है। पानी के साथ आप शैम्पू भी मिक्स कर सकते हो, क्योंकि रास्ते पे क्या होता है, इमरजेंसी में आपको चाहिए पड़ता है, पानी की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि रोड पे ग्लास पे धूल मिट्टी वगैरह गिरते ही है। इसके बाद आता है हमारा ऑयल लीकेज चेक करना। आपको सब जगह पे ठीक से ध्यान देना है कि कहीं ऑयल लीकेज वगैरह तो नहीं है। जैसे कि यहाँ पर देखिए, ये मेरा पीसीबी वाल है। अब क्या हुआ है कि पीसीबी वाल का वो बुश फटा हुआ है, इसलिए वो ऑयल लीकेज कर गया है, तो उसे मैं रिप्लेस करूँगा बाद में। इंजन को आपको चारों तरफ से देखना है कि कहीं पर भी ऑयल लीकेज वगैरह है या नहीं, ऊपर से नीचे से। अगर आपको कहीं पर भी ऑयल लीकेज दिखती है तो आपको सीधा गाड़ी को गैरेज लेकर जाके एक बार चेक करके लेना है। तो ऑयल लीकेज की प्रॉब्लम कहीं पर भी नहीं होनी चाहिए long drive करते समय। अब जो है ये हमारा ये बेल्ट, ये है अल्टरनेटर बेल्ट। इसका सही होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर ऑन द वे अगर वो बेल्ट टूटेगा तो आपकी बैटरी डाउन होगी और आपकी गाड़ी बाद में स्टार्ट नहीं होगी। अल्टरनेटर बेल्ट और AC compressor belt, AC compressor belt टूटा तो भी कुछ प्रॉब्लम नहीं है, गाड़ी फिर भी चलेगी, बट अल्टरनेटर बेल्ट का सही होना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद आता है हमारे टायर्स। टायर में प्रॉपर एयर प्रेशर का होना ज़रूरी है। उसके बाद आपके टायर की ग्रिप देखिए, ये ग्रिप अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपका टायर घिसा हुआ होगा तो हाईवे पर फट सकता है आपका टायर, बहुत चांसेस है टायर फटने की। अब मैं आपको बताता हूँ घिसा हुआ टायर कैसे दिखता है। लेकिन और एक चीज़, टायर के ऊपर बारीक बारीक क्रैक्स नहीं होने चाहिए। अगर क्रैक्स है मतलब वो टायर बहुत जल्दी फटने वाला है। ये है मेरा दूसरा टायर, ये देखिए कैसे घिसा हुआ है। तो इस तरह से टायर नहीं घिसा हुआ होना चाहिए। तो टायर घिसा हुआ रहेगा तो long drive करते समय फट सकता है गर्म होकर। ये एक चीज़ का ध्यान दीजिए।
अब बारी आती है हमारी instrumental cluster की। ये जो क्लस्टर में जो लाइट्स दिख रहे हैं आपको, ये ऑयल का, बैटरी का और इन cheak engine light, और ये जो ये है, ये हमारा हैंड ब्रेक का है। तो ये जो तीनों लाइट है, इन लाइट्स का होना मतलब गाड़ी जब आप इग्निशन पे लेंगे तो इनका ऑन होना बहुत ज़रूरी है। जब आप गाड़ी को स्टार्ट करेंगे तो ये बंद होनी चाहिए। इनमें से अगर कोई भी लाइट अगर ऑन रहती है तो आपको गाड़ी गाड़ी गैरेज में लेकर जाके चेक करना चाहिए। दोस्तों मैं अब आपको गाड़ी स्टार्ट करके बताता हूँ। ये देखिए मेरी गाड़ी स्टार्ट हो गई, ये मेरे सभी लाइट्स ऑफ हो गए। तो लाइट्स को ऑफ होना चाहिए गाड़ी स्टार्ट करने के बाद। अगर आपकी गाड़ी चलते चलते कभी हाईवे पर भी अगर आपको कोई भी इनमें से कोई लाइट दिखाया, इंडिकेट करेगा, तो आपको गाड़ी तुरंत रोकना है और मैकेनिक के पास एक बार चेक करके लेना है कि कुछ प्रॉब्लम है या नहीं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए।